हेलो बच्चों, लेट्स सी द क्वेश्चन। इस क्वेश्चन में हमें एक फंक्शन दिया है एफ एक्स इक्वल टू क्या दिया है, t plus three x, t plus three x minus का एक्स का स्क्वायर और अपॉन में क्या दिया है, एक्स माइनस का फोर दिया है। और यहाँ पर क्या है, टी एक पैरामीटर है और इस फंक्शन का क्या है, एफ एक्स का मैक्सिमम और मिनिमम वैल्यू एग्जिस्ट कर रहा है। तो हमें बताना है टी जो है इसका रेंज बताना है, ठीक है। चलो इसको क्या करते हैं, डिफरेंशिएट करते हैं एक्स के रिस्पेक्ट में। तो देखिए एफ डैश एक्स किसके इक्वल आ जाएगा, v into d u by d x, v into क्या आ जाएगा, d u by d x, three minus का two x, d u by d x minus का यू इंटू क्या होता है, d v by d x, t plus three x minus का एक्स का स्क्वायर इंटू क्या आ जाएगा, वन माइनस का ज़ीरो और अपॉन में क्या आ जाएगा, भी का स्क्वायर, यानी क्या आ जाएगा एक्स माइनस फोर का होल स्क्वायर, ठीक है। चलिए इसको सिंप्लीफाई करते हैं, देखिए क्या आ जाएगा, एफ डैश एक्स किसके इक्वल आ जाएगा, यहाँ से इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो देखिए क्या आ जाएगा, three x minus two x का स्क्वायर, ठीक है, और यहाँ से माइनस का ट्वेल्व प्लस क्या आ जाएगा, eight x minus t minus three x plus क्या आ जाएगा, एक्स का स्क्वायर, ठीक है। ये थ्री एक्स से क्या हो जाएगा, ये थ्री एक्स आपका कैंसिल हो जाएगा, ठीक है, और अपॉन में एक्स माइनस फोर का होल स्क्वायर है, तो इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो देखिए वैल्यू अल्टीमेटली किसके इक्वल आ जाएगी, माइनस एक्स का स्क्वायर, ठीक है, प्लस का एट एक्स, प्लस का एट एक्स है और माइनस का ट्वेल्व है, माइनस का ट्वेल्व है, माइनस का टी है और अपॉन में देखिए क्या है, एक्स माइनस फोर का होल स्क्वायर है, ठीक है। तो यहाँ पर ध्यान से देखिए, अगर यहाँ पे एफ एक्स का मैक्सिमम और मिनिमम वैल्यू आ रहा है तो इसका ये मतलब है कि एफ डैश एक्स क्या चेंज करना चाहिए, एफ डैश एक्स जो है उसको अपना साइन चेंज करना पड़ेगा, ठीक है। तो एफ डैश एक्स को साइन चेंज करवाने के लिए ये जो आपका क्या है नीचे देखिए, नीचे तो कैसा फंक्शन प्रेजेंट है आपका, एक ये इवन पावर वाला फंक्शन प्रेजेंट है, तो ये तो कभी साइन चेंज नहीं करेगा। तो एफ डैश एक्स को साइन चेंज करवाने के लिए ऊपर जो क्वाड्रेटिक बन रहा है इसको अपना साइन क्या करना पड़ेगा, ये चेंज करना पड़ेगा। तो ये साइन तभी चेंज करेगा जब इसके रूट, जब इसके रूट्स कैसे होंगे, रियल और कैसे होंगे, डिस्टिंक्ट होंगे। यानी कि, यानी कि ये जो क्वाड्रेटिक है इसका जो डिस्क्रिमिनेंट होना चाहिए क्या होना चाहिए, पॉजिटिव होना चाहिए, ठीक है। चलिए इसको यहाँ पे लिख भी देते हैं, और हैविंग एक्सट्रीमा, और हैविंग एक्सट्रीमा, एक्सट्रीमा मतलब होता है मैक्सिमम और मिनिमम वैल्यू, ठीक है। For having extrema f dash x must क्या होना चाहिए, चेंज इट्स साइन होना चाहिए, ठीक है। F dash x must change its sign, it means क्या है, जो क्वाड्रेटिक है हमारे पास मस्ट चेंज इट्स क्या है, साइन है, ठीक है। It means quadratic, it means क्या है, quadratic, it means minus x square plus eight x minus twelve minus t must have क्या होना चाहिए, must have real and distinct roots, must have real and क्या है, डिस्टिंक्ट रूट्स होना चाहिए, ठीक है।
डिस्टिंक्ट रूट्स होना चाहिए। तो दिस इम्प्लाइज यहाँ से क्या हो जाएगा, इस क्वाड्रेटिक का जो डिस्क्रिमिनेंट है क्या हो जाएगा, ओनली ग्रेटर देन जीरो हो जाएगा, ठीक है। चलिए इसका डिस्क्रिमिनेंट फाइंड करते हैं। देखिए क्या आ जाएगा, sixty four minus four times क्या आ जाएगा, four times minus one, minus one into minus twelve minus t must क्या होना चाहिए, ग्रेटर देन जीरो हो जाना चाहिए, ठीक है। थोड़ा इसे और सिंप्लीफाई करें तो क्या आ जाएगा, फोर्टी एट और फोर्टी एट हो जाएगा। यहाँ पे माइनस के अंदर हम क्या करेंगे, मल्टीप्लाई कर देंगे, सॉरी ये माइनस का मल्टीप्लाई करेंगे तो ये माइनस ही होगा, माइनस का फोर्टी एट और माइनस का फोर्टी क्या हो जाएगा, ग्रेटर देन जीरो हो जाएगा। दिस इम्प्लाइज यहाँ से फोर टी माइनस का ट्वेल्व लेस देन क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है, एक छोटा सा मिस्टेक है, यहाँ पे सिक्सटीन आएगा, सिक्सटीन माइनस का four t is greater than zero हो जाएगा, ठीक है। तो दिस इम्प्लाइज टी माइनस का फोर क्या हो जाएगा, लेस देन जीरो हो जाएगा। This implies t belongs to क्या हो जाएगा, माइनस इन्फिनिटी से क्या हो जाएगा आपका फोर हो जाएगा, ठीक है। तो t belongs to minus infinity से फोर के लिए इस क्वाड्रेटिक के कैसे रूट्स होंगे, रियल एंड डिस्टिंक्ट होंगे, जिसके लिए एफ डैश एक्स क्या चेंज करेगा, साइन चेंज करेगा। तो एफ एक्स का, एफ एक्स का क्या आ जाएगा, मैक्सिमम मिनिमम वैल्यू क्या करेगा, एग्जिस्ट करेगा। तो क्लियरली यहाँ से क्या हो जाएगा आपका option three is the right option. I hope you understood it well, thank you.